संसद में संसदों का लगाता निलंबर चल लगा है आज भी कुछ संसदों को बर्खास किया जा रहा है कि किस वजे से इन लोगों को बर्खास किया जा रहा है संसद के भीतर लोगसभा अध्यक्ष और राजसभा के स्पीकर के अपने कुछ विशेश अधिकार है क्यूं पर्खास किये गए वहां की निया मवली कैसी है उस पर मैं कोई टिपनी करना नहीं चाहता लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि संसद जो है वो भारत के लोगतंतर का मंदिर है और संसद बहस का इस्थान है डिसकुशन का इस्थान है भारत के भविश की योजनाय बनाने की चर्चावा होती है संसद को सडक छाप नहीं बनाना चाहिए संसद में हुर्दंग नहीं होना चाहिए संसद में हुर्दंग करना अराजकता करना उत्पात मचाना मुझे लगता ये देश का नुकसान है देखे जो आचरण टीमसी के संसद ने किया है भारत के उप्राश्पती का मखौल बनाना मजाग बनाना उनकी बेज़ज़ती करना इससे पूरे देश के लोकतंतर का सर शर्म से जुग गया है संसद नौटंकी की जगा नहीं है संसद कोई ड्रामे बाजी की जगा नहीं है विरोध करने के अपने तोर तरीके हैं, लेकिन उपराष्टपती का मजाग बनाना, उपराष्टपती की तोहीन करना, उपराष्टपती को बेज़त करना, मुझे लगता है कि ये स्वस्त लोकतंत्र के लिए सोभानी देता है। संसद की गरिमा है, संसद की एक मरियादा है, किसी भी संसद को संसद की मरियादा का हनन करने का जिकार नहीं है। का मजाग मनाया है, उनकी सदस्ता तो खारिज हो जानी चाहिए। संसद के भीतर लोकसभा अध्यक्ष और राजसभा के स्पीकर के अपने कुछ विशेस अधिकार हैं। क्यूं परखास्त किये गए, वहां की नियाम अवली कैसी है। उस पर मैं कोई टिपनी करना नहीं चाहता, लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहता हूं कि संसद जो है, वो भारत के लोकतंतर का मंदिर है। और संसद बहस का इस्थान है, डिस्कुशन का इस्थान है, भारत के भविश्च की योजनाएं बनाने की चर्चा वहां होती है। संसद को सडक छाप नहीं बनाना चाहिए, संसद में हुर्दंग नहीं होना चाहिए। संसद में हुर्दंग करना, अराजकता करना, उत्पात मचाना, मुझे लगता ये देश का नुकसान है।